तो कैसे हैं आप लोग? आप सब लोग वीडियो के थंबनेल को देखकर तो समझ गए होंगे कि इस वीडियो के अंदर तुम्हारा भाई opposite gloo wall कैसे लगाया जाता है वो सब बताने वाला है, वो भी handcam वीडियो के साथ। अब आप सब देखिए कि सीधा ग्लू वॉल तो हर कोई लगाता है, बट उल्टा gloo wall कोई कोई लगाता है। एंड जब ये gloo wall आप अपने फ्रेंड्स को दिखाओगे तो वो बोलेंगे, तो सीन कुछ ऐसा होता है, जो बंदे फोर फिंगर्स के साथ खेलते हैं या फिर थ्री फिंगर्स के साथ खेलते हैं वो बहुत आसानी से opposite gloo wall लगा पाते हैं, बट जो बंदे टू फिंगर्स प्लेयर हैं बिल्कुल मेरी तरह, उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है opposite gloo wall लगाने में। एंड सच्ची सच्ची बोलूँ तो दोस्तों कभी कभी सीधा gloo wall भी नहीं लगता है, उल्टा का खाक लगेगा। बट दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप सब सीधा gloo wall लगाओगे या नहीं लगाओगे इसका तो मुझे पता नहीं है, लेकिन उल्टा gloo wall लगाना जरूर से जरूर सीख जाओगे। एंड ट्रस्टली सीधा gloo wall लगाने से ज़्यादा उल्टा gloo wall लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले तुम्हारे इस भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यार अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, वरना इस तंत्रा को ढूंढते हुए आओगे। और साथ में आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भी है कि अगर आप सभी को गेम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपको अपने मोबाइल की बेस्ट सेंसिटिविटी सेटिंग के बारे में जानना है तो मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप सब मुझे वहाँ पे फॉलो करके डीएम कर सकते हो एंड मैं आपके डीएम का हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर आप सब fast gloo wall and headshot मारना चाहते हो तो आपको हमेशा अपनी हर एक सेंसिटिविटी को हंड्रेड पर रख लेना है। एंड अगर आप सब मेरे सब्सक्राइबर हो तो आप सब पहले ही जानते होंगे एंड अपने अपनी सेंसिटिविटी को हंड्रेड पर भी रखा होगा, बट अगर आपने फिर भी नहीं रख रखा है तो जल्दी से अपनी हर एक सेंसिटिविटी को हंड्रेड पर कर लो। दूसरा, जो सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ उन सेटिंग्स को ऑन कर लेना, क्योंकि इन सेटिंग्स का यूज होने वाला है opposite gloo wall लगाने के लिए। पहला नंबर सेटिंग है आपका लेफ्ट फायर बटन। अगर आप सब gloo wall लगाने के लिए मैन फायर बटन का यूज करते हो तो उसका यूज करना बंद कर दो, क्योंकि आज के बाद आपको अपने लेफ्ट फायर बटन का यूज करना है हमेशा gloo wall लगाने के लिए, क्योंकि लेफ्ट फायर बटन का यूज करके आप सब पीसी जैसा gloo wall लगा सकते हो। एंड अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो आप सबको पता भी होगा कि मेरा left fire button always on रहता है एंड इसी बटन का यूज करके मैं gloo wall लगाता हूँ। दूसरा नंबर सेटिंग आपको मोबाइल के अंदर मिलेगा तो वो है हमारा pointer speed and large mouse pointers. Friends अगर आप सब इन दोनों सेटिंग्स का यूज करोगे तो आपका gloo wall लगने का टाइम डिक्रीज हो जाएगा। सीधा सीधा बोलूँ तो आपका gloo wall बहुत ही ज़्यादा फास्ट लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो जल्दी से इन सेटिंग्स को ऑन कर लो अगर आपने ऑन नहीं कर रखा। अब बात करते हैं आपके कस्टम एचयूडी की। तो अगर आप सब टू फिंगर प्लेयर हैं तो ये कस्टम एचयूडी आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगी। मैं आप सबको ये बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा कि आप सब अपने कस्टम एचयूडी को चेंज करो, बट मैं आप सबको ये बोल रहा हूँ कि जो सेटिंग्स मैंने ऑन कर रखी है उन सेटिंग्स को आप सबको ऑन कर लेना है एंड अपने हिसाब से उनके साइज एंड पोजीशन को सिलेक्ट कर लेना है। बट मैं आपको एक जेरोक्स कॉपी दिखाने वाला हूँ जिसको देखकर आप सब अपने कस्टम एचयूडी को अपने हिसाब से आराम से एडजस्ट कर सकते हो। तो ये सब सेटिंग यूज़ करने के बाद आपको ट्रिक्स की जरूरत पड़ने वाली है एंड क्योंकि इसके बिना तो आप opposite gloo wall बिल्कुल भी नहीं लगा पाओगे। चलिए शुरू करते हैं। मैंने इस ट्रिक को 3 से 4 स्टेप्स के अंदर बांटा है ताकि आप सबको ये ट्रिक आसानी से समझ में आ जाए। तो पहला नंबर स्टेप है शूट एंड क्राउच। देखिए दोस्तों, आप सब नॉर्मल ग्लू वॉल लगाने के टाइम भी शूट एंड क्राउच करते हो, उसी तरह आपको शूट एंड क्राउच करना है ताकि आप जब भी ग्लू वॉल लगाओ तो ग्लू वॉल आपके बिल्कुल पास लगे, ज़्यादा दूर ना लगे, क्योंकि अगर आप ग्लू वॉल दूर लगाओगे तो ग्लू वॉल लगाने में बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा एंड इनिमी आपकी बजा कर चला जाएगा। तो दूसरे नंबर स्टेप के अंदर आपको क्राउच करने के बाद ग्लू वॉल वाले बटन पर क्लिक करके कैमरा एंगल को चेंज करना है। आपको पहले दो स्टेप को फॉलो करने के बाद अपने मोबाइल के कैमरा एंगल को चेंज करना है एंड वो कैमरा एंगल चेंज कैसे करना है, देखिए जैसे ही आपका बंदा बैठ जाता है एंड ग्लू वॉल वाले बटन पर क्लिक कर देता है, आपको अपनी स्क्रीन को फास्टली क्या करना है, लेफ्ट साइड मूव करना है एंड जितना फास्टली आपने अपनी स्क्रीन को लेफ्ट साइड मूव किया उतना ही फास्टली वापस से उसको राइट साइड लेके आना है एंड लेफ्ट फायर बटन का यूज़ करके opposite gloo wall लगा देना है। मैं आप सबको ये ट्रिक दोबारा से समझा देता हूँ ताकि आप सबको ये ट्रिक अच्छे से समझ में आ जाए, लेकिन उससे पहले तुम्हारे भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ यार वीडियो को छोटा सा लाइक कर दो। अगर आपने वीडियो को लाइक कर ही दिया है तो भगवान आपके माता पिता को बहुत ही ज़्यादा खुश रखे, आपके 9 से लेकर 10 गर्लफ्रेंड हो एंड जिंदगी में जो करना है यार वो करो and thanks for like if you do. सबसे पहले तो आपको शूट करके क्राउच करना है, फिर से सुन लीजिए, आपको शूट करके क्राउच करना है, उसके बाद ग्लू वॉल वाले बटन पर क्लिक करके कैमरा एंगल को चेंज करना है एंड वो कैसे करना है वो भी आप जान लो। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन को पहले तो लेफ्ट साइड मूव करना है, उसके बाद उतने ही तेजी से आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन को राइट साइड मूव करके अपना लेफ्ट फायर बटन का यूज करके opposite gloo wall लगा देना है। होप आप सबको ये ट्रिक बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी एंड ये ट्रिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव भी रही होगी। तो चलिए फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को एंजॉय करते रहिए।